अगर आपको अभी तक नई पता चला है तो जल्दी से जाके इस वीडियो को छोड़ कर पहले मैंने ब्लैक का वीडियो देखें और फिर उसके बाद मेरे रिव्यू सुने है तो फाइनली अगर आप इस वीडियो को छोड़ चुके तो चलिए कंटीनियो करते हैं तो ये ट्रिलर देखने के बाद मेरे मुझे से निकला वाव क्या ट्रिलर बनाया है और फाइनली इस मूवी को हिट जाना चाहिए क्रिस हैमसवर्थ काफी अंदाज में और एक्शन में लग रहे हैं और इसमें जो भी नहीं करेक्टर है और सबसे बड़ी बात इसमें पहला वड़का बड़ा अच्छा कॉंट सब यूस करा गया है इस मूवी में और सबसे बड़ी बात जो मैं कहना चाहता था पहली से ही कि ये मूवी रूट ना हो ना ही कोई इसमें चेंजिस हो तो फाइनली कंफर्म हो गया टेलर देखते ही कि ये मूवी कंटियूनेस है यानि की चौता पार्ट और इसमें दो कैमियो बहुत अच्छी दे रखें एक तो पहले पार्ट का और एक सेकंड पार्ट का जो कि आपको देखी रहे होंगे रिसेट में तो मैं काफी खुश हूँ क्योंकि पुरानी चीज़ें काफी सारी जोड़के चले हैं और देन सबसे बड़ी बात यह होती है कि कि किसी भी मूवी को अगर आप कंटियूनेस लेके चलते हो तो पुरानी मूवी से जोड़ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि फैंस को तभी मज़ा आता देखने में और फैनली ट्रेलर में काफी सारे एक्शन देखने को मिले और देन थार यानि कि हमारे क्रिस हैंसवर्थ काफी कर रहा लग रहा था और सबसे इंपोर्टन बात पुराने एलियंस देखने को मिले जो कि चार-पांच ब्रदर पाकिस्तान जो देश या वह वीडियो को देख रहे हूं अभी रिसेंट में आप लोगों के लिए बहुत अच्छी बात है कि मैंने पाकिस्तान में भी सूट कोई है और बात करते हैं इसकी कुछ एलियंस टाइप की करेक्टर के तो इसमें इतना जादा रिविल्ड नहीं क या दोस पे एजेंट जी के हाथ मारो या के के हाथ मारो और और कुछ मत मानना बाबाए जारो